बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही खूबसूरत और स्टाइलिश सा neck design, जिसके लिए मैं यूज़ करूँगी सूती धागे का। आप चाहें तो एंकर थ्रेड भी ले सकते हैं। पाइपिंग के लिए मैं लूँगी सिल्क फैब्रिक जो मेरे पास पड़ा हुआ है। आप चाहें तो रेडीमेड पाइपिंग भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नेक की चौड़ाई के लिए हम निशान लगाएंगे साढ़े तीन इंच पे और लंबाई के लिए हम निशान लगाएंगे सिक्स इंचेस पे। स्लिट की लंबाई के लिए हम निशान लगाएंगे टेन इंचेस पे। अब इन निशानों को हम जोड़ देते हैं। ऊपर से हमने थोड़ा सा इसको गोलाई वाली शेप दे देनी है, बिल्कुल वी नेक नहीं बनाना। और साइड से हम एक एक इंच के फासले पर निशान लगाएंगे और ये निशान हम नीचे तक लगाएंगे एक एक इंच के फासले पर। नीचे से हमने थोड़ा वी शेप दे देनी है। अब इन निशानों को हम जोड़ देते हैं और ऊपर से भी सेम उसी तरह शेप में निशान को जोड़ देते हैं। अब यहाँ पे कटिंग कर लेते हैं। ये neck design बनाने में बहुत इजी है। आप अपने ईद के ड्रेसेस पे ये डिज़ाइन बनाएं, बहुत ही खूबसूरत बनेगा इंशाल्लाह। ये देखिए मैंने कटिंग कर ली है। अब इस पे हमने डिज़ाइन बनाना है। आप अपने मुताबिक भी डिज़ाइन ड्रा कर सकते हैं और मैं यहाँ पे डिज़ाइन ड्रा करूँगी। साइड से हाफ हाफ इंच के फासले पर मैं लाइंस ड्रा करूँगी और दूसरी साइड से भी as it is lines draw करूँगी। फासला आप अपने मुताबिक कम या ज़्यादा रख सकते हैं। इसी तरह से मैं पूरे ऊपर तक लाइंस ड्रॉ कर लूँगी। और इसी दौरान मेरे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये देखिए ऊपर तक मैंने as it is lines draw कर ली हैं। अब यहाँ पे दरमियान में मैंने लाइन लगाई है ताकि दरमियान का पता चल सके। अब ऊपर तक इसी तरह से लाइंस ड्रॉ करनी है सेम डिस्टेंस से, और दूसरी साइड पे भी मैं इसी तरह से ही लाइंस ड्रॉ कर लूँगी।
ये देखिए इस तरह से कुछ हमारा पैटर्न रेडी हो गया। अब यहाँ पे अगर आपके पास कपड़ा ज़्यादा है तो आप एज़ it is इसको लगाएं और आपको काट कटिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेरे पास कपड़ा क्योंकि कम था तो मुझे दरमियान में से इसकी कटिंग करनी पड़ रही है। और इसी तरह से कटिंग से पहले आप लाइंस इसके ऊपर स्टिच करें तो बहुत आसानी होगी। यहाँ पे ये देखिए मैंने दो अलग अलग साइड पे फैब्रिक के साथ इसको अटैच कर लिया है। अब मैं ये धागा लूँगी, आप कोई सा भी धागा लें, नलकी का धागा भी ले सकते हैं जो नॉर्मल थ्रेड होता है उसकी मदद से फिर, लेकिन उसको आपने दो या तीन दफ़ा फिर आपने बॉबिन में भरना होगा। और यहाँ पे मैंने बॉबिन का स्क्रू जो है वो ढीला कर दिया है और ऊपर हमने नॉर्मल धागा इस्तेमाल किया है। अब यहाँ पे same as it is lines के ऊपर मैं स्टिच करती जाऊँगी लाइंस को और नीचे हमारा पैटर्न रेडी होता जाएगा। आप चाहें तो लाइंस को आप किसी दूसरी शेप में भी ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन ये इस तरह की लाइंस बहुत अच्छी लगती हैं तो इस तरह से मैंने ड्रॉ कर ली हैं। और मेरी ये कोशिश होगी कि हर एक पॉइंट मैं आपके लिए क्लियर करके बताऊं ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ आए। बस इसके लिए और कोई मुश्किल नहीं है, बस आपने लाइंस के ऊपर ही लाइन स्टिच करते जाना है और बैक साइड से हमारा डिज़ाइन रेडी होता जाएगा। और अगर आपको आज का डिज़ाइन पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मैं उम्मीद करती हूँ कि आगे चल के ये डिज़ाइन आपको बहुत पसंद आएगा। और इसकी स्टिच करने का तरीका मैं बहुत ही आसानी के साथ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, कोई भी मुश्किल नहीं पेश आएगी आपको इंशाल्लाह। तो ये देखिए इस तरह का पैटर्न रेडी हो गया है। दूसरी साइड पे भी मैं as it is lines stitch कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने लाइन स्टिच कर ली है। अब इसके साथ वाला जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको कट कर लेते हैं और दूसरी साइड से हमने फैब्रिक एज it is रहने देना है क्योंकि इस साइड से हमने पाइपिंग लगानी है तो हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक नहीं चाहिए। ये देखिए इस तरह से। अब जो सिल्क फैब्रिक मैंने आपको शो कराया था उसकी मैंने पट्टी काट ली है दो इंच की और इसको डबल फोल्ड करके प्रेस कर लिया है। और रेप पट्टी लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल सिंपल स्ट्रेट कटिंग इसकी हुई हुई है। तो इस तरह से बिल्कुल साइड पे हमने एक पैर की दूरी पे इसको स्टिच करना है।
आप चाहें तो पाइपिंग की चौड़ाई कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो इसको एज़ it is जितने फासले पर मैं ऊपर से स्टार्ट करूँगी, सेम उतने ही फासले पर मैं नीचे तक इसको लेकर जाऊँगी। पाइपिंग आपकी तब ही नीट आती है कि आपने स्टार्ट से लेकर एंड तक सेम डिस्टेंस पे सिलाई लगानी होती है। और अगर इन डिज़ाइंस की कंप्लीट डिज़ाइनिंग, ड्रेस डिज़ाइनिंग देखनी हो तो आप मेरे दूसरे चैनल का विज़िट कीजिए, dress designing, fashion dress designing के नेम से है। तो आप विज़िट कीजिए, वहाँ पे मैं इन तमाम डिज़ाइंस की कंप्लीट ड्रेस डिज़ाइनिंग आपके साथ शेयर करती हूँ। अब यहाँ पे देखिए, मैंने फैब्रिक को मोड़ के पाइपिंग स्टार्ट कर दी है और ये बहुत इजी से मुड़ के रेडी हो जाता है। ये देखिए, बहुत ही नीट वे में ये रेडी होता है। और दूसरी साइड को भी मैं एज़ it is he stitch कर लूँगी। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे स्टिच कर लिए हैं। अब इसके बनाने का तरीका, लगाने का तरीका बहुत ही इजी तरीका मैं आज आपको सिखाने वाली हूँ इंशाल्लाह। तो यहाँ पे ऊपर से हम निशान लगा लेते हैं कि हमें गले की डीपनेस कितनी चाहिए। दोनों साइड्स पे मैं निशान लगा लूँगी और नीचे से लाइंस को बिल्कुल साथ साथ रखते हुए हमने निशान ड्रॉ करने हैं। अब ये मैंने फ्रंट पार्ट लिया है, सेम इसके ऊपर पट्टी लगाऊंगी जहाँ पे मैंने गले को स्टिच करना है। लगाते हुए आपने बहुत एहतियात करनी है कि स्लिट के साथ बिल्कुल सेम एज़ it is आपने ऊपर रखना है इसको, और सिलाई का मार्जिन छोड़ते हुए हमने लाइन ड्रॉ करनी है यहाँ पे। ये देखिए इस तरह से। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। कटिंग करने के बाद यहाँ पे हमें कोई बुकरम की या एक्स्ट्रा या दोबारा से नेक को स्टिच करने की ज़रूरत नहीं है। इसी के ऊपर ही हमने ये स्ट्रिप्स अटैच करनी है और किस तरह से अटैच करनी है वो ज़रा गौर से देख लीजिए आप। ये जो निशान मैंने ड्रॉ किया है सेम इसको ऊपर निशान के ऊपर रखते हुए हमने सिलाई लगानी है। इस तरह से रखते हुए ऊपर तक यहाँ पे देखें और किस तरह से हमने रख के इसको स्टिच करना है। इस तरह से आप नीचे तक आएंगे और निशान से नीचे निशान जोड़ते हुए आपने इसको सिलाई लगा लेनी है और बस यहाँ पे आपने स्टॉप कर देना है और थ्रेड काट दें। अब दूसरी साइड से भी हम एज़ it is जो हमारे पास दूसरी स्ट्रिप है उसको भी अटैच करेंगे। बस ये आपने ख्याल रखना है कि निशान के साथ निशान को जोड़ के आपने ये सिलाई लगानी है।
यहाँ से मैं स्टार्ट करूँगी बहुत एहतियात के साथ और ऊपर तक ये सिलाई मैं ले जाऊँगी। बस सिलाई लगाते हुए आपने एहतियात करनी है। यहाँ पे ये देखिए, इसको अब हम सीधा कर लेते हैं दोनों साइड से। बस यहाँ पे आपने ख्याल रखना है कि निशान से निशान जोड़ते हुए आपने सिलाई लगानी होती है। बाकी इसके स्टिच करने का जो तरीका है वो बहुत ही आसान है। अभी इसके ऊपर टॉप स्टिच लगाते हुए हम नीचे तक आएंगे। यहाँ से बहुत एहतियात के साथ आपने स्लिट के ऊपर ही इसको मोड़ते हुए सिलाई लगा लेनी है। अब नीचे से इसको मोड़ लेते हैं। एक्स्ट्रा फैब्रिक की कटिंग कर लेंगे और इस सिलाई को यहाँ से नीट रखने के लिए बहुत आपने थोड़ा सा एहतियात करनी है। और यहाँ से भी एक्स्ट्रा फैब्रिक को मोड़ते हुए आपने ऊपर इसको लेकर जाना है सिलाई को। बस थोड़ी सेटिंग करते हुए आप सिलाई लगाते जाएं। इसमें कोई झोल नहीं आता है और तरीका बहुत आसान है। आप इजीली अपने घर में स्टिच कर लेंगे। आप लाइंस अगर नहीं भी स्टिच करना चाहते तो इसके अलावा आप कुछ और डिज़ाइन भी यहाँ पे स्टिच कर सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको किस तरह की डिज़ाइनिंग अच्छी लगती है। अब दूसरी साइड से भी एज़ it is यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने इसको पक्का कर लेना है और इसके साथ साथ दूसरी पाइपिंग के साथ हमने इसको स्टिच करते जाना है। यहाँ पे धागा ख़त्म हो गया था, बाद में मैंने इसको अगेन धागा भर के और ये सिलाई कंप्लीट कर ली थी। यहाँ पे ये देखिए, इस तरह से सिलाई कंप्लीट कर लें। और ये हमारे पास बहुत इजी तरीके में हमने स्लिट वाला डिज़ाइन रेडी कर दिया है। बटन्स भी अटैच कर दिए हैं। उम्मीद करती हूँ आज का डिज़ाइन आपको अच्छा लगा होगा। तो फिर मिलेंगे न्यू डिज़ाइन के साथ। अल्लाह हाफिज़।